दोस्तों, मैंने हाल ही में एक फ़ैन का रिव्यू किया था और काफ़ी लोग ने मुझसे पूछा है कि कोई ऐसे टाइप का फ़ैन बताइए जो कि Desktop या फिर Laptop के साथ में यूज़ कर सकते हैं उसे ठंडा करने के लिए। तो ये है वो फ़ैन। ये काफ़ी कॉम्पैक्ट ये काफ़ी कॉम्पैक्ट टाइप का है और इसे आप अपने Desktop या फिर Laptop के साथ में यूज़ कर सकते हैं उसे ठंडा रखने के लिए, या फिर अगर आप चाहें तो अपने आप को भी इससे ठंडा रख सकते हैं। वैसे ये जो फ़ैन है ये यूएसबी कनेक्टर के साथ में आता है। तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ, देखते रहिए। ये देखिए, ये है desktop fan. ये अलग-अलग कलर ऑप्शंस में अवेलेबल है और ये जो प्रोडक्ट है इसे मैंने अमेज़ॉन से ऑर्डर किया हुआ है। तो इसकी मैं आपको अनबॉक्सिंग करके बताता हूँ। ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और जो फ़ैन है इस प्रकार का है, स्मार्ट डेविल, और जो बिल्ड फिनिशिंग है बहुत ही बढ़िया है। और ये देखिए, यहाँ पर ये केबल दिया हुआ है, यूएसबी कनेक्टर के साथ में आता है, तो आप अपने Laptop या फिर Desktop का जो यूएसबी पोर्ट है उसमें डाल सकते हैं और इस फ़ैन को इस प्रकार से टेबल पर प्लेस कर सकते हैं। और इसका जो एंगल है इसे आप सेट कर सकते हैं, ये देखिए इस प्रकार से। तो ये बेसिकली जो Desktop है या फिर जो Laptop है उसे कूल करने के लिए काफ़ी काम में आ सकता है। और इसके अलावा बॉक्स में एक यूज़र मैनुअल भी दिया हुआ है। अगर आप इस प्रोडक्ट की तरफ ध्यान दें तो नीचे की तरफ यहाँ पर रबर पैडिंग दिया हुआ है ताकि जब आप इसे टेबल पर इस प्रकार से प्लेस करेंगे तो अच्छा ग्रिप मिलने वाला है। तो यहाँ पर ये जो desktop fan है इसे मैंने Laptop के साथ में कनेक्ट किया हुआ है। Laptop को मैंने स्टैंड पे रखा हुआ है ताकि नीचे वेंटिलेशन मिल जाए। वैसे बहुत सारे जो लैपटॉप्स है उनमें जो वेंट्स है वो नीचे की तरफ होता है। यहाँ पर मैं जो मैकबुक यूज़ कर रहा हूँ इस पर जो वेंट्स है वो साइड में दिया हुआ है। बट एनीवे ये जो फ़ैन है ये काफ़ी काम में आ सकता है, खास करके अगर आपका जो Laptop है या Desktop है वो ज़्यादा हीटअप हो रहा है तो। तो वैसे ये जो मैकबुक है इसके साथ में यूएसबी पोर्ट तो नहीं मिलता है, इसलिए मैंने ये हब अटैच किया हुआ है जिसमें यूएसबी पोर्ट मिल जाता है। यहाँ पर Type C ports दिया हुआ है, थंडरबोल्ट पोर्ट मैक में। तो ये हब का उपयोग करके मैंने ये जो desktop fan है इसे मैंने यहाँ पर कनेक्ट कर दिया है। और ये जो फ़ैन है इसका एंगल जैसे कि मैंने आपको कहा इसे आप चेंज कर सकते हैं, ये देखिए इस प्रकार से। और ये फ़िलहाल तो ऑफ है, ऑन करने के लिए यहाँ पर पीछे की तरफ ये देखिए ये जो भाग है ये एक्चुअली एक बटन है, इसे मैं अगर एक बार प्रेस करूँ, ये लीजिए अब ये ऑन हो गया है। फ़ैन की आवाज़ काफ़ी कम है, मामूली सी आवाज़ आ रही है, लेकिन अगर मैं ये जो बटन है फिर से इसे प्रेस करूँ तो ये देखिए फ़ैन का जो स्पीड है ये बढ़ गया है। फिर से प्रेस करूँ, एक और स्पीड, एक्स्ट्रा स्पीड, मुझे लगता है कि ये फास्टेस्ट है। और एक और बार प्रेस करने के बाद ये ऑफ हो जाता है। तो आपको जैसा स्पीड चाहिए उसके हिसाब से आप इसे एडजस्ट कर सकते हैं। वैसे ये आपका जो Laptop है या जो Desktop है उसे कूल करने के लिए भी काम में आ सकता है, या फिर अगर आप अपने आप को ठंडा रखना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये काफ़ी काम में आ सकता है। और ऑफ कोर्स जो एंगल है इसे आप सेट कर सकते हैं आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो अगर आपके पास Desktop है और अगर आप उसे ठंडा रखना चाहते हैं, वैसे Desktop में ऑलरेडी फैंस होते हैं, लेकिन अगर आप एक्स्ट्रा फ़ैन ख़रीदना चाहते हैं तो ये एक अच्छा ऑप्शन है। और इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि आप जो एंगल है फ़ैन का, उसे ये देखिए इस प्रकार से सेट कर सकते हैं। तो अगर आपको जो गर्म हवा है उसे एक पर्टिकुलर डायरेक्शन पर फेंकना है तो ये काफ़ी काम में आ सकता है। और दूसरा ऑप्शन ये है कि अगर आपके पास Laptop है तो Laptop को ठंडा रखने के लिए भी आप ये जो desktop fan है इसका उपयोग कर सकते हैं। तो ये एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है और इसका प्राइसिंग है one thousand three hundred and ninety nine rupees Amazon पर अवेलेबल है। उसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। दोस्तों, ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से मुझे ज़रूर बताइए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और देखते रहिए।